उद्धम सिंग नगर के जस्पूर छेत्र के अंतरगत नैशनल हाईवे चहतर पर बनाट टोल प्लाजा अक्सर विवादों में घिरा रहता है एक बार फिर टोल प्लाजा कर्मचारियों की गुंड़ागर्दी का मामला सामने आया आपको बता दे की पीडित चिराक चहान काशिपूर से वापस जस्पूर आ रहा था रास्ते में बारिश होने के कारण पीडित टोल प्लाजा पर खड़ा हो गया और अपना हेलमेट टोल प्लाजा पर खड़ी कर्मचारियों की एक गाड़ी पर रख दिया जिसको लेकर विवाद इतना बढ़ गया कि पीडित चिराक चहान के साथ टोल प्लाजा मैनेजर समेथ कर्मचारियों ने जमकर मारपीट की पीडित द्वारा कुंडा थाने में तहरीर देकर कारेवाई की मांग की वहीं अपर पुलिस अधिक्षक काशिपूर्चंदर मोहन सिंग ने बताया कि एक यूवक बाइक से आ रहा था जो बारिश होने के कारण टोल प्लाजा टीन शेट में रुख गया जहां टोल प्लाजा करमियों की गाड़ी पर हेलमेट रखने को लेकर कहा सुनी और मारपीट हो गई में एफ आयर रेजिस्टर होई है खाना कुंडा में और बिवेशना उसमें पर्च लेता है